नमस्कार दोस्तों, मैं Vikash Bhardwaj एक बार फिर आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग दंड प्रक्रिया संहिता के अध्याय 12 के बारे में जानेंगे। अध्याय 12 के दो धाराओं को पहले कवर किया जा चुका है, जिसमें कि सूचना से संबंधित है, जिसमें अपराध की सूचना मिलती है। तो वो धारा कौन कौन सी है? वो धारा एक सौ चौवन है जिसमें संज्ञेय मामलों का इत्तला है, और 155 है जिसमें कि असंज्ञेय मामलों का इत्तला किया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक सौ छप्पन से शुरू करेंगे, जिसमें कि अन्वेषण, इन्वेस्टिगेशन के बारे में बताए गए धाराओं के बारे में कैसे इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा, कैसे स्टार्ट होगा, किन किन लोगों को पावर है, इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो चलिए, पहले धारा जो है धारा एक सौ छप्पन, इसमें कहा गया है संज्ञेय मामलों का अन्वेषण करने की पुलिस अधिकारी की शक्ति। मतलब धारा एक सौ छप्पन कहता है कि कॉग्निजिबल ऑफेंस जो है उसमें संज्ञेय मामले में किस तरह से अन्वेषण पुलिस अधिकारी करेगा। तो फर्स्ट कंडीशन यह है कि किसी भी पुलिस अधिकारी, थाने के भारसाधक अधिकारी को मजिस्ट्रेट की आज्ञा के बिना किसी ऐसे संज्ञेय मामले का अन्वेषण कर सकता है। मतलब संज्ञेय मामले में इन्वेस्टिगेशन के लिए मजिस्ट्रेट की आज्ञा की आवश्यकता नहीं है। दूसरा क्लॉज ये कहता है कि अगर वो इस तरह की कार्यवाही करता है पुलिस अधिकारी तो उसे उसके लिए प्रश्नगत नहीं किया जाएगा, मतलब उस पर क्वेश्चन मार्क नहीं उठाया जाएगा। तीसरा कंडीशन ये कहता है कि अगर पुलिस अधिकारी कार्य नहीं कर रहा है तो एक सौ धारा एक सौ नब्बे के अधीन सशक्त किया गया कोई मजिस्ट्रेट पूर्वोक्त प्रकार के अन्वेषण का आदेश दे सकता है। मतलब कि CrPC की धारा एक सौ नब्बे में है मजिस्ट्रेट द्वारा अपराधों का संज्ञान, तो उसके तहत यह मजिस्ट्रेट डायरेक्ट कर सकता है, मतलब डायरेक्शन दे सकता है और ऑर्डर भी कर सकता है कि पूर्वोक्त जो है पूर्वोक्त प्रकार का के अन्वेषण का आदेश दे सकता है। पूर्वोक्त मतलब ऊपर जो एक सौ छप्पन, एक सौ पचपन, एक सौ चौवन जो भी है, इसके अन्वेषण के लिए वो कह सकता है। तो ये था धारा एक सौ छप्पन। आगे देखते हैं धारा एक सौ सत्तावन कि चलिए अब पता तो चल गया संज्ञेय और संज्ञेय सब चीज़ों का पता चल गया, लेकिन अब वो एक सौ सत्तावन कहता है कि अन्वेषण के लिए क्या प्रोसीजर होगा, प्रक्रिया क्या होगी। प्रक्रिया यह होगी कि सबसे पहले तो पुलिस थाने के भारसक अधिकारी को इत्तला प्राप्त हो या उसे संदेह का कारण है कि किसी प्रकार का कोई घटना या अपराध घटित हुआ है जिसका अन्वेषण करने के लिए धारा एक सौ छप्पन के अधीन वह सशक्त है, और मामले और तथ्यों और परिस्थितियों का अन्वेषण करने के लिए यदि आवश्यक हो तो अपराधी का पता चलाने और उसकी गिरफ्तारी का उपाय करने के लिए उस स्थान पर स्वयं जाएगा या अपने अधीनस्थ अधिकारी को भेजेगा, जो ऐसी पंक्ति से निम्नतर नहीं होगा जो राज्य सरकार ने उस विशेष आदेश में निमित्त किया हो। कहने का सिर्फ ये मतलब है कि अगर पुलिस थाने के भारसक अधिकारी को कोई सूचना मिलती है कि भाई अपराध घटित हुआ है या उसे अपराध का संदेह होता है तो वो एक सौ छप्पन के अधीन अगर वह सशक्त है तो वो अन्वेषण करेगा बिना मजिस्ट्रेट की आज्ञा के। लेकिन अगर असंज्ञेय अपराध है तो उसको उस प्रकार का आदेश लेकर के काम करना पड़ेगा। लेकिन ये कहा गया है कि एक सौ छप्पन के अधीन वह अन्वेषण इसलिए करेगा क्योंकि मामले का पता लगाए, गिरफ्तारी करे और उस स्थान पर भी जाएगा जहां अपराध घटित हुआ है, चाहे वह स्वयं जाए चाहे अपने अधीनस्थ अधिकारी को भेजे। लेकिन इसमें यह भी कहा गया है कि इन कार्यों को वो नहीं भी कर सकता है। कब कहा गया है कि जब ऐसे अपराध के किए जाने की कोई इत्तला किसी व्यक्ति के विरुद्ध उसका नाम देकर की गई हो और मामला गंभीर प्रकार का नहीं है, तब आवश्यक न होगा कि पुलिस थाने का भारसाधक अधिकारी कहाँ उस स्थान पर अन्वेषण के लिए स्वयं जाए या अधीनस्थ अधिकारी को भेजे। मतलब फर्स्ट क्लॉज क्या है कि उसको ऐसा लगता है कि गंभीर प्रकृति का अपराध नहीं है तो पुलिस अधिकारी इस तरह के इन्वेस्टिगेशन को नहीं भी कर सकता है। और दूसरा कारण यह बताता है कि अगर पुलिस अधिकारी को ऐसा लगता है कि इसका पर्याप्त आधार नहीं है, अन्वेषण करने का पर्याप्त आधार नहीं है, तो भी वह उस मामले का अन्वेषण नहीं करेगा। लेकिन क्लॉज दो में यह कहता है कि जो ऊपर की जो मना करने की विधि है, जो मना जिस कारण से किया है, उपधारा के परंतु के खंड क और ख में वर्णित वर्णित दशाओं में प्रत्येक दशा में पुलिस थाने के भारसाधक अधिकारी अपनी रिपोर्ट में उस उपधारा की अपेक्षाओं के पूर्णतः अनुपालन न करने के कारणों को कथन करेगा, मतलब रीजनेबल कॉज उसमें दर्ज करेगा। साथ ही साथ खंड ख में वर्णित दशा में ऐसे अधिकारी इतला देने वाले को जिसने कि खंड ख में सूचना दिया है, ऐसी रीति से जो राज्य सरकार द्वारा विहित हो, तत्काल उस बात की सूचना देगा कि इस मामले में ना तो वह अन्वेषण करेगा और ना ही कराएगा। शॉर्ट टर्म में समझें तो अपने मना किए गए अन्वेषण की प्रक्रिया को मना करने के कारणों को वह कहीं ना कहीं लिखित करेगा। और अगर उसे अन्वेषण की अगर अपराध की सूचना किसी व्यक्ति से मिली है और वह उसके लिए अन्वेषण नहीं कर रहा है तो उसके लिए उसे वो इन्फॉर्म करेगा। तो हम लोगों ने देखा धारा एक सौ सत्तावन में कि अन्वेषण की प्रक्रिया कैसी थी। अब जो है एक प्रीलिमिनरी रिपोर्ट बनाया जाता है, फाइनल रिपोर्ट से पहले प्रीलिमिनरी रिपोर्ट बनता है, वो है धारा एक सौ अंठावन। रिपोर्ट कैसे दी जाएगी, इस रिपोर्ट को प्रीलिमिनरी या प्रारंभिक रिपोर्ट भी कहा जाता है। इसमें यह कहा जाता है कि अगर धारा एक सौ सत्तावन के अधीन मजिस्ट्रेट को भेजी जाने वाली प्रत्येक रिपोर्ट जो है राज्य सरकार ऐसे निर्देश देती है तो पुलिस के ऐसे वरिष्ठ अधिकारी के माध्यम से दी जाएगी जिसे राज्य सरकार साधारण या विशेष आदेश द्वारा इस निमित्त नियत करे। मतलब कि सबसे पहले अगर क्या है कि प्रोसीजर के थ्रू जो है सीनियर ऑफिसर को देगा, सीनियर ऑफिसर उसे अप्रूव करेगा और उसके बाद वो मजिस्ट्रेट के पास जाएगा। लेकिन वरिष्ठ अधिकारी थाने के भारसाधक अधिकारी को ऐसे अनुदेश दे सकता है जो वह ठीक समझे और उस रिपोर्ट को उन निर्देशों को अभिलिखित करने के पश्चात उसे अविलंब मजिस्ट्रेट के पास भेज देगा। और वरिष्ठ अधिकारी अगर वो जो है कुछ रिमार्क दिया है तो उस रिमार्क को अभिलिखित करेगा और उसके बाद वो तुरंत ही उस रिपोर्ट को कहाँ भेजेगा, मजिस्ट्रेट के पास। कहाँ? अधिकारिता प्राप्त मजिस्ट्रेट के पास। किसी मजिस्ट्रेट के पास नहीं भेजेगा, वो जिस अधिकारिता प्राप्त मजिस्ट्रेट के अंदर में वो थाना है वहाँ पर उसे भेजा जाएगा। तो 158 को प्रीलिमिनरी रिपोर्ट भी बोला जाता है और जैसे सेक्शन तो बता ही गया है कि रिपोर्ट कैसे दी जाएगी। इसके बाद हम लोग आते हैं अन्वेषण का अगला चरण जो है 159 में इन्वेस्टिगेशन में। इसमें क्या है, अन्वेषण या प्रारंभिक जांच करने की शक्ति। इसमें मजिस्ट्रेट जो है प्रारंभिक जांच करने की शक्ति है। ऐसा मजिस्ट्रेट ऐसी रिपोर्ट प्राप्त होने पर अन्वेषण के लिए आदेश दे सकता है। मतलब किसी प्रकार का उसको रिपोर्ट जो ऊपर जो लिखा है एक सौ फिफ्टी एट, वन फिफ्टी एट के तहत, तो वो क्या कहेगा, अन्वेषण करने की, इन्वेस्टिगेशन करने की जो है आदेश दे देगा। यदि वह ठीक समझे तो इस संहिता में उपबंधित रीति के मामले की प्रारंभिक जांच करने के लिए या उसको अन्यथा निपटाने के लिए तुरंत कार्यवाही कर सकता है या अपने अधीनस्थ किसी कार्यवाही मजिस्ट्रेट को कार्यवाही हेतु प्रतिनियुक्त कर सकता है। अब यह भी कहा जा सकता है जिस मजिस्ट्रेट के सामने रिपोर्ट आई है वो स्वयं ही उसको कर सकता है एम्पावर्ड, यानी तो अपने अंदर किसी जूनियर मजिस्ट्रेट को जो है उसे प्रतिनियुक्त करता है अधीनस्थ मजिस्ट्रेट को, और वह उस कार्यवाही को करने के लिए तुरंत ही आदेश देगा। तो इस तरह से हम लोगों ने आज के वीडियो में अन्वेषण के बारे में जाना कि जब पुलिस को पुलिस को सूचना मिल जाती है अपराध का तो उसके बाद वो अन्वेषण के लिए कैसे प्रोसीजर करेगा। आगे के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि अब साक्ष्यों को कैसे इन्वेस्टिगेट करती है पुलिस और साक्ष्यों का क्या रोल होता है उसके बारे में जानेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, साथ ही साथ अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आपके दिए गए कमेंट बॉक्स मुझे अपने सुधार के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। मेरे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का प्रेमपूर्वक धन्यवाद।